हेलो एवरीवन, आज हम आपको पढ़ाने वाले हैं इंटीग्रेशन। इंटीग्रेशन पढ़ाने वाले हैं, वो भी फुल्ली ट्रिक से। आज हम इसे जो भी हम क्वेश्चन कराएंगे सब सारे के सारे ट्रिक से कराएंगे, नो फॉर्मूला, नो कोई कॉन्सेप्ट, ओनली ट्रिक। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज के हमारे फर्स्ट क्वेश्चन से। जैसे कि हमारे पास कोई क्वेश्चन दे रखा है, जैसे कि हमारे पास क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हमारे पास दे रखा है, जैसे कि आपको स्क्रीन पे भी दिखाई दे रहा होगा। तो आपको क्या करना है, जो इसके ऑप्शन है, ऑप्शन क्या क्या है, option number A tan x, option number B minus के tan x, option number C sec x plus c, option number D इनमें से कोई नहीं। तो आपको क्या करना है, इन्हें आपको इंटीग्रेशन करना नहीं आता है तो आपको क्या करना है, इसका डिफ्रेंशिएशन करना है, अपकलन करना है। तो कैसे करेंगे, तो जैसे कि हमारे पास ऑप्शन नंबर ए है टेन एक्स प्लस सी, तो ऑप्शन नंबर ए क्या है हमारे पास, टेन एक्स प्लस सी। तो आपको क्या करना है, इसका आपको सिंपली इसका डिफ्रेंशिएशन करना है। जैसे कि हम हम कर लेते हैं इसका टेन एक्स का क्या होता है, टेन एक्स का होता है सेक स्क्वायर एक्स। अगर हम किसी भी जो अननोन नंबर है, जो रियल नंबर है, उसका करते हैं तो उसका क्या आता है, उसका आता है ज़ीरो। क्या आता है उसका, ज़ीरो। तो आंसर क्या हो जाता है इसका, सिंपली ऑप्शन नंबर ए ठीक हो जाएगा, टेन एक्स प्लस सी। तो दोस्तों हमारा आज का सेकंड क्वेश्चन है, हमें कोई दे रखा है integral sine square x upon two into d x. Option number A है x minus sine x plus c, option number B x upon two minus sine x plus c, option number C x upon two minus sine x upon two plus c, option number D x upon two minus cos x plus c. तो दोस्तों सिंपली क्या करना है, हमें इसका इंटीग्रल नहीं करना है, हमें सिर्फ इनका डिफरेंशियल करना है, इसमें से कोई सी भी एक का डिफरेंशियल करना है जिसका ये आंसर आ जाए। दोस्तों हम देखते हैं, अगर हम ये साइन एक्स को डिवाइड करते हैं तो एक्स अपॉन टू के पदों में, तो दोस्तों इसका आंसर कभी भी नहीं आने वाला है। तो दोस्तों इन दोनों को हम छोड़ देंगे क्योंकि इसमें साइन स्क्वायर नहीं बनने वाला है कभी भी। तो हम क्या करेंगे, साइन ऑप्शन नंबर सी और ऑप्शन नंबर डी में से देखेंगे कौन सा करेक्ट है। तो दोस्तों हम क्या करते हैं, सिंपली ऑप्शन नंबर सी देखते हैं। तो सी में पहुंचते हैं, जाने के बाद इसका हम क्या करेंगे, डिफरेंशियल करेंगे। जैसे कि ले लेते हैं इसका differential x upon two minus sine x upon two plus c दे रखा है हमें, इसका हमें डिफरेंशियल करना है। तो डिफरेंशियल कैसे करेंगे, एक्स अपॉन टू का डिफरेंशियल वन अपॉन टू का वन अपॉन टू और एक्स का क्या आ गया एक माइनस साइन एक्स का क्या होता है कोस एक्स और टू का टू प्लस सी का क्या आ गया जीरो। उसके बाद क्या होता है, सिंपली वन अपॉन टू कॉमन निकाल लेते हैं, दोनों में कॉमन है वन माइनस कोस एक्स और वन माइनस कोस एक्स इसे हम साइन के पदों में डिवाइड करना है। तो साइन के पदों में डिवाइड कैसे करेंगे इसको, सिंपली हम साइन के पदों में ऐसे डिवाइड करेंगे one upon two one minus one minus two sine square x upon two, one से वन कट जाएगा और वन वन प्लस हो जाएगा, तो one upon two into two sine square x upon two, इससे कटने के बाद हमें क्या बचता है sine square x upon two. अगर दोस्तों आपकी प्रैक्टिस अच्छी है तो आप सिंपली क्या करोगे, आंसर आपका डायरेक्ट आ जाएगा, आपको दिमाग में आ जाएगा कि सी या डी में से कोई सा एक होगा, क्योंकि इसमें भी वाई टू है, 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 तो सिंपली दोस्तों इसमें से ही आंसर होगा या फिर इसमें से होगा बी सी डी में से। तो मगर एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या आती है कि इन दोनों में वाई टू नहीं है, सिर्फ इसमें वाई टू है, तो कॉमन हम यहाँ से निकाल सकते हैं। तो आप डायरेक्ट इसका आंसर सोचकर डायरेक्ट लगा सकते हैं या फिर आप सोल्व करके देख सकते हैं। इसका आंसर हो गया option number C, option number C इसका करेक्ट आंसर हो गया। और दोस्तों अगर आपको कोई भी समझने में प्रॉब्लम हो रही है तो आप हमें एक एसएमएस कर सकते हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड है x upon x plus one integral x upon x plus one into d x. तो हमें एक सिंपली इसका इंटीग्रल करना नहीं आता है, तो हम क्या करेंगे, तो दोस्तों हम ए बी सी डी इनमें से कोई से भी एक इसका इंटीग्रल होना है, तो हम क्या करते हैं इन ऑप्शन को ही इसमें पुटअप कर देते हैं। तो कैसे करेंगे, हम देखते हैं कि अगर हम इसका डिफरेंशियल करते हैं, इसका इंटीग्रल करते हैं, तो कभी भी ये टर्म नहीं आने वाला है हमारा, कभी भी हमारा ये टर्म नहीं आने वाला है। उसके बाद हम इसका अगर देखते हैं तो वन का ज़ीरो हो जाएगा, तो सिंपली वही केस हो जाएगा, तो इसका भी नहीं आने वाला है। उसके बाद हम जाते हैं ऑप्शन नंबर डी में और ऑप्शन नंबर सी, तो ऑप्शन नंबर डी देखते हैं तो हम इसका वन करेंगे और one upon x plus one, तो अगर हम सिंपली इसे सोल्व करते हैं तो कभी भी ये नहीं आने वाला है। तो हम सिंपली ऑप्शन नंबर सी करके देख लेते हैं, क्योंकि हमारे पास एग्जाम में इतना ज़्यादा टाइम नहीं होता कि हम सारे के सारे ऑप्शन सोल्व करके देखें। एक्स का डिफरेंशियल क्या होता है, वो होता है one minus log x plus one, तो इसका जब हम डिफरेंशियल करेंगे क्या आएगा, one upon x plus one. जब हम x का करेंगे तो क्या आएगा, वन आएगा, और प्लस वन का करेंगे ज़ीरो आएगा, प्लस सी का करेंगे तो ज़ीरो आ जाएगा। तो सिंपली हम इसे कर लेते हैं one minus one upon x plus one. उसके बाद एलसीएम ले लिया एक्स प्लस वन, तो x plus one minus one is equal to x upon x plus one. तो क्या होता है, हमारा आंसर आ गया x upon x plus one. तो इंटीग्रल किसका करना है हमें, इसका करना है। सिंपली आपको दोस्तों एक सेकंड से, तो दोस्तों हमारा क्वेश्चन नंबर अगला है, हमें दे रखा है log x upon x, जिसमें हमें फोर्थ ऑप्शन दे रखे हैं log x plus c, one upon x square plus c, one upon log log x का whole square upon sorry two d log log x plus c. तो हमें इसका क्या करना है, इंटीग्रल करना है, इसका इंटीग्रल करना है। तो हम क्या करते हैं, सिंपली देखते हैं कि अगर हम log x का डिफरेंशियल करते हैं तो क्या आता है, वन अपॉन एक्स, तो कभी भी ये नहीं होने वाला है। उसके बाद हम देखते हैं b, तो सिंपली हम इसका कभी भी करेंगे तो इसका कभी भी हमारा ये नहीं आने वाला है, क्योंकि ये कभी भी log में नहीं जाएगा, तो हमारा ये भी नहीं होगा। तो सिंपली हमारा option number C, option number D में से कोई सा एक होने वाला है। तो दोस्तों हम क्या करते हैं, ऑप्शन नंबर डी सबसे पहले पुटअप करते हैं। तो option number D put up कर लेते हैं। तो इसका हम डिफरेंशियल करेंगे, क्या आएगा, log x का वन अपॉन log x। उसके बाद करते हैं जो अंदर वाला log x है तो वन अपॉन एक्स, तो हमारे पास क्या आता है one upon log x into one upon x plus zero. तो हमारा ये भी नहीं होगा, तो सिंपली इसे भी काट देंगे। तो हमारे पास क्या बचता है, option number C, option number C लगा दो, वरना आपको इसका सॉल्यूशन देखना है तो सिंपली देख लो। तो हम क्या करेंगे, इसका डिफरेंशियल करने के लिए घात आगे जाएगी, टू log x, to का टू इंटू, अब log x करेंगे तो log x का क्या होता है वन अपॉन एक्स, और प्लस सी, सी का क्या होता है जीरो, टू से टू कट गया, तो आंसर क्या आएगा इसका, log x upon x, simply answer आ गया। और हमें क्या लाना है, यही लाना है। दोस्तों ऐसे आप ट्रिक से इंटीग्रल के ऑल क्वेश्चन कर सकते हो, सारे के सारे क्वेश्चन कर सकते हो विदाउट इंटीग्रल के। ये दोस्तों अगर यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, और अपने सभी फ्रेंड को इनवाइट करें। और दोस्तों लाइव क्लास जल्दी आने वाली है, लाइव क्लास जल्दी आने वाली है, दो से तीन दिन के अंदर लाइव क्लास हमारी आ जाएगी। उसके बाद हम और अच्छे से कवर कराएंगे और रेगुलर।